हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आज है संडे और आज अपन बात करेंगे अध्यात्म के विषय में। हर संडे मैं आपके लिए लेके आता हूँ अध्यात्म का विषय। आज अपन बात करेंगे आखिर द्रौपदी ने दम तोड़ते समय ये क्यों कहा कि भीम ही मुझे सबसे ज़्यादा प्यार किया है आप पांचों भाइयों में से, और मैंने भी भीम से ही सबसे ज़्यादा प्यार किया है और अगले जन्म में भीम ही मुझे पति रूप में मिले। आखिर द्रौपदी ने ऐसा क्या कहा? कुछ ऐसे वृत्तांत हैं mahabharat के जो मैं आज आपको शेयर करता हूँ। भीम भी सबसे ज़्यादा द्रौपदी को प्यार करता था। भले ही अर्जुन द्रौपदी को स्वयंवर से जीत के लाया था, लेकिन पांचों भाइयों में से भीम ही ऐसा भाई था जो द्रौपदी को सबसे ज़्यादा प्यार करता था। इसी कारण आपने देखा होगा जब द्रौपदी का वस्त्र हरण होता है mahabharat में कौरवों की सभा में, तो उस वक्त भीम ही अकेला ऐसा पांचों भाइयों में से एक अकेला भाई होता है जो प्रतिज्ञा करता है, द्रौपदी के अपमान की प्रतिज्ञा करता है कि मैं दुर्योधन को इसकी जंघा तोड़ दूंगा और इस दुशासन की छाती फाड़ कर इसका रक्त पीऊंगा। तो उस अपमान का बदला लेने के लिए भीम अपनी प्रतिज्ञा करता है। और जब mahabharat का युद्ध होता है तो भीम, आपको पता है कि mahabharat आपने देखी हो, तो भीम उस प्रतिज्ञा को पूरी करता है, दुर्योधन की जंघा तोड़ता है और उस दुशासन की छाती फाड़ के उसका रक्त पीता है। तो जब ये प्रतिज्ञा, जब ये अपमान का बदला भीम लेता है तो द्रौपदी के मन में और भीम के प्रति प्यार जाग जाता है, तो वो और भीम से ज़्यादा प्यार करने लगती है। भीम उस वक्त ऐसी प्रतिज्ञा क्यों लेता है? क्योंकि वो सबसे ज़्यादा द्रौपदी से प्यार करता था और वो द्रौपदी का अपमान सह नहीं सका, इसलिए उसने उस बड़ी सभा में ये दो प्रतिज्ञा ली थी। तो यही एक कारण मेन रहता है कि भीम द्रौपदी से सबसे ज़्यादा प्यार करता है। और जब अंत समय में mahabharat का युद्ध खत्म हो जाता है और जब, जब अंत समय में वो सारे पांचों पांडव स्वर्ग की यात्रा के लिए हिमालय की ओर निकलते हैं, तब रास्ते में बद्रीनाथ से आगे सरस्वती नदी पड़ती है। कहते हैं कि उस सरस्वती नदी को पार करने में द्रौपदी को बहुत ही परेशानी होती है और वो पार नहीं कर पाती है, तो भीम को यह अच्छा नहीं लगता है। तो भीम एक बड़ी शिला उठा के सरस्वती नदी में डाल देता है। तो वो शिला एक ब्रिज के रूप में काम करती है और द्रौपदी उस शिला पे पैर रखते हुए वो सरस्वती नदी पार कर लेती है। और उत्तराखंड के माणा गांव में आज भी वो शिला नदी के बीच में पड़ी हुई है। उस शिला को आज भी लोग उसके पार करके निकलते हैं और उसे भीम पुल के नाम से जाना जाता है। तो यह भीम का द्रौपदी के प्रति प्यार होता है। जब यह सब द्रौपदी देखती है, सब करती है, तो और ज़्यादा भीम के प्रति प्यार द्रौपदी में पैदा हो जाता है। और फिर जब आगे वो स्वर्ग की यात्रा के सरस्वती नदी से आगे निकलते तो रास्ते में भी कितनी बार द्रौपदी लड़खड़ाती हुई आगे निकलती है, तब रास्ते में भीम उसको सहारा देते हैं और आगे बढ़ते हुए जाते हैं। जब अंत समय में जब वो आगे बढ़ते हैं तो द्रौपदी आगे नहीं बढ़ पाती है और रास्ते में ही दम तोड़ने लगती है। जब वो दम तोड़ती है तो भीम की बाहों में दम तोड़ती है। तब पांचों भाई भी वहाँ खड़े हुए होते हैं। तब वो द्रौपदी उन पांचों भाइयों से कहती है कि मुझे इस जन्म में सबसे ज़्यादा भीम ने प्यार किया है और मैंने भी भीम से ही सबसे ज़्यादा प्यार किया है और मेरी हार्दिक इच्छा है कि मुझे अगर पूर्ण जन्म पूर्व जन्म मिले तो मैं भीम ही मेरा पति हो। तो इस कारण से द्रौपदी भीम को सबसे ज़्यादा प्यार करती थी और भीम भी द्रौपदी को सबसे ज़्यादा प्यार करते थे mahabharat में। इसी के साथ आज यहीं, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।